नमस्कार, मैं हूं नीरज कुमार और आप देख रहे हैं Mi Media News. वक्त हो गया है आज के ताजा तरीन खबरों का। आज पोखरन के आसमान में दिखेगा वायुसेना की शक्ति, गरजेगा आसमान, थर्राएगी धरती। बता दें कि आज भारतीय वायुसेना का एक युद्ध अभ्यास होना है। आयोजन सेना द्वारा हर साल किया जाता है। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा आजकल उत्तर प्रदेश में है, जहां आज और कल राहुल गांधी की यात्रा यूपी के भदोही जिले में ही रहेगी, क्योंकि राहुल गांधी के पूर्व निर्धारित जगह पर विश्राम करने की अनुमति प्रशासन ने नहीं दी है, जिसके चलते अब राहुल गांधी रात में भी खेत में ही विश्राम करेंगे। आज से ताजनगरी आगरा में ताज महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है, जहां पर्यटक 10 दिनों तक सांस्कृतिक कार्यक्रमों का लुत्फ उठा पाएंगे। बिहार में नीतीश कुमार को लेकर एक बार फिर से सियासी हलचल तेज हो गई है, जहां लालू प्रसाद यादव ने साफ कर दिया है कि नीतीश कुमार के लिए उनका दरवाजा हमेशा खुला हुआ है। वहीं इसके जवाब में डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी ने कहा कि नीतीश कुमार अब फिर से लुटेरों के पास नहीं जाएंगे, राजद ने बिहार को लूट लिया है। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने कल विधानसभा में विश्वास मत रखा, जहां आज इस प्रस्ताव पर चर्चा होगी। बता दें कि दिल्ली में मात्र छह विपक्ष के विधायक हैं और उन सभी को दिल्ली विधानसभा से केजरीवाल सरकार ने निलंबित करवा दिया है। ऐसे में विश्वास मत पर चर्चा महज दिखावा होगा। पंजाब के किसान नेता जोगिंदर सिंह उग्राहा ने किसानों के हक में उतरने का ऐलान किया, जहां उग्राहा ने कहा कि भारतीय किसान यूनियन द्वारा 17 और 18 फरवरी को पंजाब भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सुनील जाखड़, पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह और भाजपा के सीनियर नेता केवल सिंह ढिल्लों के आवास का घेराव करेंगे। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक इस News को लाइक और कमेंट नहीं किया है तो प्लीज लाइक और कमेंट कर दीजिए, क्योंकि आपके लाइक और कमेंट का मैं कब से इंतजार कर रहा हूं। और जैसा कि आपको पता है कि कमेंट करने वाले लोगों के नाम हम News के लास्ट में बताते हैं, इसलिए News को लास्ट तक जरूर देखिए। किसान आंदोलन को देखते हुए दिल्ली के सभी बॉर्डर पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं, जहां बीते तीन दिन से बड़ी संख्या में किसान दिल्ली की ओर बढ़ रहे हैं। वहीं दिल्ली पुलिस और सुरक्षा एजेंसियों ने तमाम बॉर्डरों पर बैरिकेड लगाकर किसानों को रोकने की तैयारी कर ली है। वहीं किसान नेता राकेश टिकैत ने कहा है कि अगर समाधान नहीं निकला तो लंबा आंदोलन चलेगा और आज तय करेंगे कि आंदोलन की रणनीति क्या हो। चंद्रयान थ्री और आदित्य एल वन की सफलता के बाद इसरो एक और सफलता छूने को बेताब है, जहां इसरो अब अपना नवीन और हाईटेक मौसम उपग्रह इनसेट थ्री डी एस लॉन्च करने वाला है। लोकसभा चुनाव के मद्देनजर बीजेपी का दो दिवसीय राष्ट्रीय अधिवेशन आज से दिल्ली के भारत मंडपम में शुरू होगा, जिसमें लोकसभा चुनाव में जीत फतेह करने के लिए चर्चा की जाएगी। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समापन समारोह को संबोधित करेंगे। दिल्ली प्रदेश बीजेपी ने आज आयकर कार्यालय के बाहर प्रदर्शन करने की घोषणा की है। यह विरोध प्रदर्शन कांग्रेस के बैंक अकाउंट को फ्रीज किए जाने के विरोध में है। बता दें कि कांग्रेस पार्टी ने इस कार्रवाई की कड़ी निंदा की और इसे विपक्ष को दबाने और लोकतंत्र को कुचलने के एकमात्र इरादे से राजनीति से प्रेरित बताया। राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा आज वाराणसी के गोदौलिया से निकलेगी। बता दें कि अब तक कांग्रेस के किसी भी नेता इस मार्ग पर कभी कोई रथ यात्रा नहीं निकाला है। वहीं राहुल गांधी बाबा विश्वनाथ के दरबार में आज मत्था भी टेकेंगे। महाराष्ट्र की रत्नागिरी जिले में पूर्व सांसद नीलेश राणे की कार पर पथराव किया गया, जहां पथराव उस वक्त हुई जब नीलेश राणे रत्नागिरी जिले में एक कार्यक्रम में जा रहे थे, जहां पथराव के बाद भाजपा और शिवसेना यूबीटी के कार्यकर्ताओं के बीच झड़प हो गई। गुजरात के सीएम भूपेंद्र पटेल अपने मंत्रियों और विधायकों के साथ अंबाजी मंदिर में महाआरती में शामिल हुए, जहां बीजेपी नेताओं ने मां अंबा के भक्ति भाव से दर्शन और अखंड ज्योत के साथ आरती पूजन अर्चना की। महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री अशोक चौहान के कांग्रेस छोड़ने के बाद अब राजस्थान में भी कांग्रेस को बड़ा झटका लगने वाला है, जहां कांग्रेस कार्य समिति के सदस्य और राजस्थान के दिग्गज आदिवासी नेता महेंद्रजीत मालवीय अब बीजेपी में शामिल होने वाले हैं। सौर बाजार थाना पुलिस ने रंजीत यादव पिता मंगल यादव को करीब पाँच लीटर अवैध देसी शराब और शराब निर्माण के बर्तन के साथ गिरफ्तार कर मुकदमा दर्ज किया और विधिवत कार्रवाई करते हुए न्यायिक हिरासत में भेज दिया। सौर बाजार थाना अंतर्गत ग्राम मधुरा में चार वर्ष से बच्ची के साथ पड़ोस के एक युवक द्वारा छेड़खानी का प्रयास किए जाने का मामला सामने आने के बाद सौर बाजार थाना कांड संख्या एक सौ चौंतीस बटा चौबीस दर्ज किया गया, जहां प्राथमिकी में नामजद अभियुक्त रंजीत मालाकर पिता अनुज मालाकर को गिरफ्तार कर न्यायिक हिरासत में भेजा गया। बाबा नीम करोली महाराज के संस्मरणों पर आधारित पुस्तक महान संत नीम करोली महाराज का विमोचन राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के अखिल भारतीय सह प्रचार प्रमुख श्री नरेंद्र ठाकुर जी ने किया। इस अवसर पर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के दिल्ली प्रांत प्रचार प्रमुख रितेश अग्रवाल भी मौजूद थे। लोकसभा चुनाव से पहले हरियाणा कांग्रेस में रार बढ़ गई है, जहां कांग्रेस के ओबीसी सेल के राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं पूर्व सिंचाई मंत्री कैप्टन अजय यादव ने दो कमेटियों से इस्तीफा दे दिया। हरिद्वार से अयोध्या के लिए रवाना हुई आस्था स्पेशल ट्रेन, जहां सांसद और पूर्व सीएम निशंक ने दिखाई हरी झंडी। यह ट्रेन आज अयोध्या पहुंचेगी।
झारखंड में मंत्रिमंडल विस्तार के बाद मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा कि जनता को इस सरकार से काफ़ी उम्मीदें हैं। जहां हेमंत सोरेन सरकार के नेतृत्व में हम लगातार अच्छा काम कर रहे थे और अब वर्तमान सीएम चंपई सोरेन के नेतृत्व में भी हम इसे जारी रखेंगे। छत्तीसगढ़ के बिलासपुर जिले में दो लड़कियों के कथित अपहरण और दुष्कर्म के आरोप में एक स्वयंभू बाबा और चार अन्य लोगों को गिरफ्तार किया गया है। पुलिस ने बताया कि आरोपियों ने कथित तौर पर लड़कियों के माता-पिता को यह वादा दिलाया था कि अगर वे एक अनुष्ठान में भाग लेगी तो उन पर धन की वर्षा होगी। मध्य प्रदेश में 27 फरवरी को राज्यसभा की पांच सीटों के लिए चुनाव होना है, जहां कांग्रेस के प्रत्याशी अशोक सिंह अट्ठावन करोड़ के मालिक हैं। वहीं भाजपा के चार में से तीन प्रत्याशी भी करोड़पति हैं। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने वित्त वर्ष की आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट जारी की। यहाँ रिपोर्ट में कहा गया है कि प्रदेश में अब तक चार लाख से ज़्यादा लोग गरीबी रेखा से बाहर आ गए हैं। वहीं रोजगार में भी वृद्धि हुई है। जम्मू कश्मीर की नेशनल कॉन्फ्रेंस के पूर्व मंत्री मुश्ताक अहमद शाह बुखारी और पूर्व एमएलसी शहनवाज गनई के बीजेपी में शामिल होने पर नेशनल कॉन्फ्रेंस के जम्मू प्रांत अध्यक्ष रतन लाल गुप्ता ने बीजेपी पर झूठी अफवाह फैलाने का आरोप लगाया, साथ ही छल कपट की राजनीति करने का भी आरोप लगाया। पश्चिम बंगाल के उत्तर 24 परगना जिले के संदेश खाली में महिलाओं के साथ हुए उत्पीड़न की घटनाओं के विरोध में बीजेपी और कांग्रेस दोनों सत्ताधारी टीएमसी के खिलाफ सड़कों पर उतर रही है। दोनों सत्ताधारी टीएमसी के खिलाफ सड़कों पर उतरी हुई है, जहां कांग्रेसी नेता ने संदेश खाली जाने की कोशिश की लेकिन पुलिस ने उन्हें रोक दिया तो कांग्रेस अध्यक्ष अधीर रंजन चौधरी धरने पर बैठ गए। दोस्तों, मैं देख पा रहा हूं कि आप में से बहुत सारे लोगों ने News को लाइक किया है और कमेंट भी किया है, लेकिन अभी भी बहुत लोग बाकी हैं जिन्होंने News को लाइक और कमेंट नहीं किया है। उनसे भी आग्रह है कि प्लीज़ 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 वे भी News को लाइक कर दें, कमेंट करके साथ में शेयर भी कर दें। तो ये थी आज की ताज़ा तरीन खबरें। ऐसे ही खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को दबाइए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि देश और दुनिया के तमाम खबरों से आप और आपके जानने वाले रह सकें अपडेट।